आपने अगर ये वीडियो क्लिक किया है तो आप इन तीन में से एक बात डेफिनेटली सोच रहे होंगे। पहली कि आपको एक Oven की जरूरत है भी कि नहीं, दूसरी आपको एक microwave लेना चाहिए या फिर एक Oven लेना चाहिए, या फिर तीसरी कि आपके पास ऑलरेडी एक microwave है तो उस केस में आपको एक Oven की अपने घर में ज़रूरत है कि नहीं। और इन तीनों सवालों का जवाब आपको इसी वीडियो के अंदर मिलने वाला है। और साथ ही मैं आपको इंडिया में मिलने वाले बेस्ट Oven यानी OTGs के बारे में इस वीडियो के अंदर बताने भी वाला हूं। और आपको ऐसा वीडियो 2023 में कोई और देखने को नहीं मिलेगा पूरे यूट्यूब पे। दैट इज माई यानी Vineet Malhotra की गारंटी है। इतने सारे Oven देख के आप शायद ये सोच रहे होंगे कि शायद मेरी कोई दुकान है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, मेरा ये प्रोफेशन है। मैं एक इलेक्ट्रॉनिक रिव्यूअर हूं और मैं अलग तरीके से काम करता हूं। मैं प्रोडक्ट्स को पहले खुद खरीदता हूं, ना कि ब्रांड से स्पॉन्सर्ड कंटेंट लेके आपको दिखाऊं। मैं इन सभी प्रोडक्ट्स को पहले खरीद के खुद टेस्ट करता हूं अपने घर पे, अपने ऑफिस में, अपने स्टूडियो में, और उसके बाद उन्हें कंपेयर करके ऐसे कंपैरिजन वीडियोस बनाता हूं ताकि आप एक सही प्रोडक्ट लेने का डिसीजन ले पाएं, क्योंकि आपकी हार्ड अर्न्ड मनी जब सही जगह खर्च होती है तो मुझे भी खुशी मिलती है। बदले में मैं आपसे एक चीज़ की रिक्वेस्ट करता हूं, जब भी आप कोई प्रोडक्ट खरीदें तो प्लीज़ मेरा अफिलिएट लिंक यूज़ करें। उससे आपका प्राइस तो बिल्कुल सेम रहता है, लेकिन इस चैनल की थोड़ी सी फाइनेंशियल मदद होती है और उसे जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के हम सारे स्टाफ की सैलरीज भी देते हैं और ऐसे प्रोडक्ट्स खरीद के आपको ये बता पाते हैं कि किस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में आपको सबसे ज़्यादा वैल्यू मिलेगी, क्योंकि प्रोडक्ट सभी अच्छे होते हैं, थोड़ी सी वैल्यू का फर्क है और आपको भी वैल्यू ही बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पांच OTGs और Ovens रेकमेंड करूंगा, उनके बारे में बताऊंगा भी, उन्हें दिखाऊंगा भी, उन्हें यूज करने का अपने एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा, लेकिन उसके साथ साथ आपको कुछ पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताऊंगा बीच बीच में जो आपको सुनने चाहिए ताकि आप ये डिसीजन ले पाएं कि Oven आखिर आपके लिए जरूरी है भी या नहीं। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है कैपेसिटी को लेके, क्योंकि अगर आप एक OTG या फिर Oven ले रहे हैं और आप सिर्फ दो लोग हैं घर में, एक कपल हैं, तो आपको इस साइज का OTG, you know approximately 20 litre तक का OTG बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। आप उसे यूज करके you know you can enjoy different kind of dishes. लेकिन अगर आप चार लोग हैं, तीन से चार लोग हैं तो और खाने के शौकीन भी हैं, तो 30 लीटर या फिर उससे ऊपर का वेरिएंट लें, जैसे 40 लीटर, 50 लीटर आप वेरिएंट ले सकते हैं। लेकिन अगर आप खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं, जैसे मैं और मेरी फैमिली, तो हम 40 लीटर का Oven यूज़ करते हैं। दैट इज़ द बेस्ट, क्योंकि उसके अंदर फुल साइज पिज्ज़ा आप बना सकते हैं, आप उसके अंदर अलग-अलग तरीके की डिशेस बना सकते हैं। So that you have to keep in mind.
Oven के अंदर आप कोई भी डिश बनाने जा रहे हैं, जैसे पिज्ज़ा या फिर कुकीज़, कोई भी चीज़ बनाने जा रहे हैं, तो पहले उसे प्री हीटिंग पे डालें। प्री हीटिंग नहीं करने पे आपका पिज्ज़ा बिल्कुल you know crispy नहीं बनेगा और आपकी कुकीज़ भी बिल्कुल क्रिस्पी नहीं बनेंगी और आपको उसे खाने का बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। Oven अगर प्री हीट होगा तो आपका पिज्ज़ा बहुत ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनेगा और जैसा आप चाहते हैं अनइवन कुकिंग वाला पिज्ज़ा बिल्कुल वैसा ही आपको तैयार मिलेगा। And that is the best part of an oven. आप अगर एक microwave अगर यूज़ करते हैं तो उसके अंदर कुछ लिमिटेशंस होती हैं, क्योंकि माइक्रोवेव सेफ यूटेंसिल्स आपको यूज़ करने पड़ते हैं, लेकिन वो बहुत कम लिमिटेशंस OTG के अंदर यानी Oven के अंदर होती हैं। आप इसमें लगभग हर तरीके के यूटेंसिल को यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो ग्लास हो, चाहे वो एल्यूमिनियम हो, चाहे वो स्टील हो, आप किसी भी टाइप के यूटेंसिल को यूज़ कर लें सिवाय प्लास्टिक के, क्योंकि वो इसके लिए सेफ नहीं होता है और वो ख़राब हो जाएगा, बर्तन भी और आपकी डिश भी। बट एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप किसी भी टाइप का यूटेंसिल इसके अंदर डालें, उसके अंदर आप कोई भी डिश डाल रहे हैं बनाने के लिए, बेक करने के लिए या कुछ भी करने के लिए, तो उसको प्रॉपरली ग्रीस कर दें, यानी ऑयल या फिर बटर उसको लगा दें, ताकि जो खाना है उसके साथ वो चिपके नहीं और आपको टेस्ट थोड़ा और ज़्यादा बेटर आए। मतलब मुझे तो ऐसा ही खाना पसंद है, आपको कैसा पसंद है बताइएगा। अब आप एक OTG लेंगे ना तो उसके अंदर आप तरह तरह के खाने भी बनाएंगे और आपको मज़ा भी आएगा और आपकी फैमिली भी एंजॉय करेगी। लेकिन उसके साथ क्या होगा कि आप जब पहली, दूसरी या तीसरी बार यूज़ करेंगे तो आपको लगेगा यार OTG में खाना तो अच्छा बन रहा है, लेकिन वो साइड से हीट क्यों हो रहा है। That is absolutely normal दोस्तों, वो हीट होगा और ये बिल्कुल ठीक है। आपको सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी आप कोई OTG या Oven खरीद रहे हैं तो उसकी build quality अच्छी देख के लें, क्योंकि हल्की बॉडी के जो OTGs हैं वो आपको थोड़े सस्ते ज़रूर कॉस्ट करेंगे, लेकिन वो इतने ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होंगे नहीं, क्योंकि एक heavy build quality, you know side panels बहुत अगर हैवी होंगे, स्टेनलेस स्टील के बने होंगे, then they'll be you know really really good for a longer use and longer run. लेकिन साइड में अगर साइड पैनल्स गर्म हो रहे हैं, that is okay, उससे डरिए मत। इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने बहुत सारे ब्रांड्स के बहुत सारे मॉडल्स को पहले खरीदा, उन Oven से मैंने खाने बनाए भी और बनवाए भी, उन्हें खाया भी और खिलाया भी, और उसके बाद एक थॉरो कंपैरिजन करने के बाद मैं इस कंक्लूजन पे पहुंचा कि मैं आपको पांच Ovens रेकमेंड करूंगा। और उनमें से जो you know fifth number पे आता है वो है बजाज का ये 16 लीटर का Oven, जो कि एक्चुअली में छोटा तो है लेकिन बहुत शानदार build quality के साथ आता है। इस Oven के अंदर आपको 1200 वाट की पीक पावर देखने को मिलेगी और ये powder coated stainless steel body से बना है। That is the best part about this oven. Bajaj के इस OTG को, जो कि सिर्फ 16 लीटर का है, आप अगर एक कपल हैं तो बहुत शानदार तरीके से यूज कर पाएंगे। इसमें आपको कन्वेक्शन फैन देखने को मिलेगा। ये एक फीचर के साथ आता है जिसे कहा जाता है न्यूट्री प्रो फीचर, लेकिन मैं कहूंगा कि आप उस पर ज्यादा ध्यान ना दें। आपको ध्यान देना है इसके ऑटो शट ऑफ फीचर पे और 60 मिनट का मैक्सिमम टाइमर फंक्शन पे। इस Oven को खरीदने पे आपको ये सारी एक्सेसरीज साथ में देखने को मिलेंगी। और हमारी टेस्टिंग के अंदर ये Oven बहुत ज़्यादा सूटेबल रहा नहीं, क्योंकि मेरी टीम है बड़ी और ये Oven है छोटा। But on a realistic side अगर आप एक कपल हैं तो ये 16 लीटर का Oven आपके लिए सूटेबल रहेगा, provided you you know bake a very small pizza और आप कुकीज़ बना रहे हैं तो सिर्फ 8-10 ही बना रहे हैं। इसमें आपको एक्सेसरीज भी पूरी देखने को मिलती हैं, एक्सेप्ट फॉर रोटिसरी, क्योंकि वो इसके अंदर है ही नहीं। Now this oven is available for four thousand rupees right now. ये प्राइसेस चेंज हो सकते हैं। इसके लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए हैं और vmone kitchen appliance list के अंदर भी दिए हैं। वो लिस्ट क्या है? उस लिस्ट के अंदर मैं जितने भी प्रोडक्ट्स को खरीदता हूं, जिन्हें टेस्ट करता हूं और जिन्हें मैं सही पाता हूं, उन सभी को मैं अपनी रिकमेंडेड लिस्ट में डाल देता हूं। मैं उन प्रोडक्ट्स को कभी भी उस लिस्ट में इंक्लूड नहीं करता जिन्हें मैंने सही नहीं पाया। इसलिए अगर आप वो लिस्ट डाउनलोड करेंगे अपने फ़ोन में तो उसमें आपको वो सारे प्रोडक्ट्स पता चलेंगे अलग-अलग कैटेगरीज के जो मैं रेकमेंड करता हूँ। उसमें एक भी वो प्रोडक्ट नहीं होगा जो मैं रेकमेंड नहीं करता। उस लिस्ट को ज़रूर डाउनलोड करिएगा। पहले आपको इसके प्रोज एंड कॉन्स बताऊं। This oven is very very good. Bajaj का ये OTG हर तरीके से बिल्कुल परफेक्ट है। अगर जैसे मैंने बताया, if you are only two people in the family. But there are two cons. एक, इसके अंदर जो चेंबर अंदर है उसमें लाइट नहीं है या फिर उसमें लैंप नहीं है। Now that is a you know con, क्योंकि मुझे आदत हो चुकी है जितने भी Oven मैं यूज़ करता हूँ उनमें चेंबर में लैंप होता ही है, इसमें वो है ही नहीं। Now this is one. The second thing is कि इसमें रोटिसरी फंक्शन नहीं है। अगर आप ग्रिलिंग नहीं करना चाहते हैं, if you don't you know if you are not a non vegetarian, तो मेरे ख्याल से तब भी एक प्रॉब्लम है, क्योंकि पनीर टिक्का भी ग्रिल होके बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और आप वो रोटिसरी के अंदर जब बनाएंगे और वो अपने आप घूमेगी, you know motorise rotisserie, तो वो एक जो चीज़ है जो आप Oven से you know ले सकते हैं वो आप इसमें नहीं ले सकते हैं। So that you have to keep in mind. अगर वैसा आपका यूज़ नहीं है then this is perfect. इसके लिंक्स दिए हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Who is stopping you? Go. Best oven in India 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर 4 पे आने वाला OTG इस समय मेरे पास स्टूडियो में अवेलेबल नहीं है, but I can tell you that it is of a very very good quality. मैं बात कर रहा हूं मॉर्फी रिचर्ड्स के 1600 वाट के 28 लीटर मॉडल की, जो एक बहुत शानदार मॉडल है और उसके अंदर आपको बहुत शानदार build quality भी मिलेगी, क्योंकि मॉर्फी रिचर्ड्स के इस Oven के अंदर भी आपको स्टेनलेस स्टील बॉडी देखने को मिलेगी, सिक्स हीटिंग मोड्स देखने को मिलेंगे, कन्वेक्शन फैन भी देखने को मिलेगा और साथ में रोटिसरी फंक्शन भी देखने को मिलेगा। साइज छोटा होने की वजह से आपको बजाज में वो फीचर्स नहीं मिल सकते थे जैसे रोटिसरी, वो आपको मॉर्फी रिचर्ड्स में मिलते हैं। बट मैं बजाज और मॉर्फी रिचर्ड्स को कंपेयर कर क्यों रहा हूं, क्योंकि अब मॉर्फी रिचर्ड्स बजाज का ही ब्रांड है और बजाज ही मॉर्फी रिचर्ड्स को चला रहे हैं, इसीलिए दोनों की बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा शानदार है। आप मॉर्फी रिचर्ड्स लेके भी एक तरीके से बजाज का ही OTG खरीद रहे हैं। So that is why it is a very good one. इस OTG के अंदर आपको टेम्परेचर कंट्रोल मिलेगा, टाइमर मिलेगा 60 मिनट्स तक का, और यस, ये एक इल्यूमिनेटेड चैम्बर यानी इसके चैम्बर के अंदर आपको लैंप लगा हुआ मिलेगा, which is a very good thing. Morphy Richards के OTG को खरीदने पे आपको ये सारी एक्सेसरीज साथ में देखने को मिलेंगी और ये एक्सेसरीज बहुत अच्छी क्वालिटी की भी हैं और मॉर्फी रिचर्ड्स इस OTG के साथ आपको टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी भी देते हैं। लेकिन एट व्हाट कॉस्ट? आप इस OTG को अगर खरीदना चाहते हैं 28 लीटर मॉडल को, तो वो आपको 7900 रुपीज़ के आसपास का कॉस्ट करेगा राइट नाउ। ये प्राइसेस चेंज भी हो सकते हैं, इसलिए मैंने इनके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone kitchen appliance list में भी, आप उसे ज़रूर डाउनलोड करिएगा। But first shall we talk about the pros and cons of this OTG? मैंने बहुत सारे OTGs को टेस्ट किया। मॉर्फी रिचर्ड्स भी एक बहुत अच्छा OTG है, लेकिन ये थोड़ा एक्सपेंसिव है। 7900 रुपीस, लगभग 8000 रुपए के अंदर आपको जो 28 लीटर मॉडल मिल रहा है, I agree it has a very good build quality, इसके अंदर सारे फीचर्स हैं, सारे फंक्शंस हैं, बट ये बहुत एक्सपेंसिव है मेरे हिसाब से, क्योंकि वैल्यू इस OTG के अंदर मुझे नहीं मिलती unless and until you are a brand conscious person, जिसको एक बजाज का या फिर मॉर्फी रिचर्ड्स, जैसे मैंने आपको बताया बजाज का ही एक ब्रांड है, उसका ही OTG चाहिए, then this is a good one. आपको किसी तरीके से रिग्रेट नहीं होगा दैट आपने एक इंफीरियर क्वालिटी का प्रोडक्ट खरीदा, बिल्कुल भी नहीं। It's a fantastic build quality and overall the quality is very very good of this OTG, but ये थोड़ा एक्सपेंसिव है, that is what I think. और अगर मैं बात करूं प्रोज की, तो इस OTG के अंदर भी आपको किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको हर तरीके के खाने बनाने में कोई परेशानी इसलिए भी नहीं आएगी क्योंकि हर तरीके की एक्सेसरी इसमें आपको दी गई है साथ में, और उनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। The stainless steel quality is very very good particularly. So in my opinion the OTG is very very good, it has all essential features. लेकिन वो थोड़ा एक्सपेंसिव वाला पॉइंट है, वो अगर आपके लिए सूटेबल नहीं है, मतलब आपको एक्सपेंसिव नहीं लग रहा है, तो क्या वेट कर रहे हैं आप, जाइए, लिंक्स दिए हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Best OTG in India 2023 की मेरी लिस्ट में जो नंबर थ्री पे आने वाला Oven है वो है इनाल्सा का ये 30 लीटर मॉडल, जिसके अंदर आपको 1600 वॉट की पीक पावर देखने को मिलेगी।
Now this is a very very good model. इसके अंदर जो build quality है इसके बारे में मैं आपको स्पेशल कुछ मेंशन करके बताऊंगा, but otherwise it is very very good. Inalsa ने ये डिक्लेयर नहीं करा कि ये स्टेनलेस स्टील है, इसलिए इसे मैं कह रहा हूँ मेटल बॉडी। और इस OTG के अंदर आपको 4 स्टेज हीट सिलेक्शन देखने को मिलेगी and as all the OTGs have, इसके अंदर भी आपको कन्वेक्शन टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। साथ ही ये रोटिसरी के साथ भी आता है। इसके फ्रंट में हीट रेजिस्टेंट टेम्पर्ड ग्लास लगाया गया है और आपको इसमें टेम्परेचर कंट्रोल नॉब भी मिलेगी और आप उस पर 60 मिनट्स तक का टाइमर सेट कर सकते हैं। चेंबर के अंदर आपको लैंप भी देखने को मिलेगा और इस Oven में आप 100 से लेके 250 डिग्री तक के टेम्परेचर पे लेके जा सकते हैं अपने खाने को। ये सारी एक्सेसरीज आपको इस Oven के साथ देखने को मिलेंगी। एक्सेसरीज की build quality अच्छी है और ये सारी बहुत यूजफुल एक्सेसरीज भी हैं। इनाल्सा आपको 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देगा और 6500 रुपीस के अंदर आपको ये 30 लीटर का Oven मिल रहा है, which is a very very good price and capacity भी अच्छी है। लेकिन मेरे कुछ कंसर्न्स हैं इनाल्सा को लेके, तो वो मैं आपके साथ प्रोज एंड कॉन्स में शेयर करता हूँ। सबसे पहले आपको इसके प्रोज बताता हूँ। I think it is a very very good oven. Inalsa एक बहुत बड़ा ब्रांड है और ये एक अच्छा प्रोडक्ट है। इसके साथ अच्छी एक्सेसरीज भी दी गई हैं। um, ये एक बजट बायर्स के लिए बहुत अच्छी चॉइस बन सकता है, प्रोवाइडेड आप वो जो कॉन्स मैं बताने जा रहा हूँ उन्हें ओवरलुक कर दें। पहली चीज़ इसका डिज़ाइन। इसका डिज़ाइन ना थोड़ा ज़्यादा वाइड है लेकिन डीप उतना नहीं है। लाइक ये Oven उतनी डेप्थ के साथ नहीं आता है लेकिन थोड़ी चौड़ाई इसकी ज़्यादा है। अब प्रैक्टिकल यूसेज के अंदर ये डिज़ाइन इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है, यूजेबल नहीं होता है। कारण, आप जब पिज़्ज़ा बनाते हैं तो पिज़्ज़ा को चौड़ा इस तरीके से नहीं बनाते हैं, आप उसे गोल बनाते हैं। ऑब्वियसली पूरी दुनिया में ऐसे ही खाया जाता है। सो, आपको उतनी ही गहराई भी चाहिए जितनी आपको चौड़ाई चाहिए। So it has to be somewhat in proportion, which I think this particular oven is not. ये एक पहली चीज़। दूसरी, जब मैंने ये Oven रिसीव किया तो उस समय से ही इसका इंडोर यानी यानी जो चैम्बर का लैंप है वो जला ही नहीं। सो हमने कंप्लेंट करी और उसके बाद आज तक 15-20 दिन से रेजोल्यूशन कोई नहीं मिला। बट I don't think कि ऐसा नहीं होगा कि इनाल्सा कांटेक्ट नहीं करेगा और रेजोल्यूशन नहीं होगा। एक बहुत छोटी सी चीज़ है, लैंप दोबारा मिल जाएगा और वो ठीक भी हो जाएगा। This is another concern. But the main concern that I have from this particular OTG is कि इसकी build quality इतनी स्टडी नहीं है। मैंने आपको बताया था इस Oven के बारे में बताते हुए कि इनाल्सा ने डिक्लेयर नहीं करा कि ये स्टेनलेस स्टील है कि नहीं। एंड जस्ट चेक, ये थोड़ा हल्के मटेरियल से बना है। इसका वेट जानते हैं क्या है? Only six kgs, in fact less than that. और अगर मैं इसी टाइप के ओवन्स को कंपेयर करूं तो उनका वेट होता है लगभग 10 या 11 केजीज। सो ये एक बहुत बड़ा फर्क है जिसकी वजह से ये थोड़ा सा बजट बायर्स के लिए ही एक सूटेबल Oven है। अदरवाइज अगर आप इसे स्किप कर सकते हैं देन आपको अगली दो ऑप्शन सुननी चाहिए। Best oven in India 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आने वाला Oven कौन सा है? थोड़ी सी कम कैपेसिटी लेकिन बहुत शानदार build quality के साथ आने वाला फिलिप्स का ये 25 लीटर का Oven, जिसमें आपको 1500 वॉट की पीक पावर मिलती है। लेकिन इसकी बेस्ट यूएसपी जानते हैं क्या है? इसके अंदर आपको एक डिस्प्ले भी देखने को मिलता है and that is a beautiful blue display. Philips की build quality के बारे में सिर्फ ये कहूंगा कि इसके अंदर आपको कोल्ड रोल्ड स्टील बॉडी देखने को मिलती है, यानी एक बहुत अच्छी क्वालिटी की स्टेनलेस स्टील बॉडी। और इस Oven में आप सेवन लेवल ब्राउनिंग और एडजस्टेबल टेम्परेचर की मदद से बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। ऑब्वियसली इसके अंदर आपको कन्वेक्शन मोड भी देखने को मिलेगा और ये मॉडल मोटराइज्ड रोटिसरी के साथ आता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर आपको एक स्क्रीन देखने को मिलती है ब्लू कलर की, उसी के साथ आपको one touch preset menu options भी देखने को मिलेंगी। इसके अंदर कई तरीके के फंक्शंस को आप इसमें यूज कर पाएंगे और इसके अंदर आपको 90 मिनट्स का ऑटो कट ऑफ टाइमर भी देखने को मिलता है, which is a very good thing. पर एक्सेसरीज के मामले में फिलिप्स ने थोड़ी सी कंजूसी करी और आपको सिर्फ यही एक्सेसरीज देखने को मिलती है। टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी आपको फिलिप्स देता है इस OTG के खरीदने पे और ये आपको कॉस्ट करेगा इस समय नाइन थाउजेंड रुपीज का। मैंने इसके लिंक्स दिए हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone kitchen appliance list के अंदर भी, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। आपको उसे डाउनलोड करना है और अपने फ़ोन में मेरे सारे रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स को आपको आराम से चेक करने के ऑप्शन मिलेगी। Now let's talk about the pros and cons of this particular Philips model. ये 25 लीटर का model is like okay okay in terms of quantity, मतलब जो इसके अंदर आप चीज़ें बना सकते हैं उसके अंदर लिमिटेशन आएगी, लेकिन इसकी जो साइज़ है वो बहुत प्रोपोर्शनेट है, मतलब ना ज़्यादा चौड़ा है और ना ही ज़्यादा गहरा। यही चाहिए होता है एक अच्छे OTG की प्रोपोर्शन के अंदर, जो इसके अंदर है। Build quality wise I am very very happy with this Philips model. It's a very very good build quality OTG. But आपको नहीं लगता कि एक्सेसरीज कम है? पर्टिकुलरली जैसे मैं आपको एक एक्सेसरी बताऊं, जैसे स्क्यूअर नहीं है इसके अंदर। सो, uh, ये नहीं देने का कोई कारण समझ नहीं आया फिलिप्स का। They are charging a good amount of money, which is why I have to call it as a slightly expensive model, क्योंकि आप 25 लीटर का OTG लेंगे 9000 रुपए देके, which I think is a slightly more price than the market. पर मैं फिर भी यही कहूँगा कि it's a very very good product. Build quality wise it's a very very good OTG. और अगर आप एक बिगिनर हैं और आपको कुछ आइडिया नहीं है you know OTG में क्या बनाना है, कैसे बनाना है और किस तरीके से कौन सी हीटिंग पे वो सही खाना सही तरीके से कुक होके बाहर निकलेगा, तो I think this is a very very good model, क्योंकि इसके कुछ प्रीसेट मेन्यूज़ हैं 8-10, उसके अंदर आप पिज़्ज़ा, कुकी ये सब चीज़ें आराम से बना सकते हैं। You have to just you know select that particular option और अपना you know pizza base उसके ऊपर आपने टॉपिंग्स डाल के आपने रख दिया चीज़ वीज़ लगा के, और वो बन के आ जाएगा भैया, हाँ घंटी बज गई टिन। अगर आपको ये चाहिए then this is the one to go for. जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इसके लिंक्स दिए हैं। What are you waiting for? Best oven in India 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर 1 पे एक बार फिर से दोबारा टॉप करने वाला Oven है अगारो का 40 लीटर मॉडल, जिसके अंदर आपको 1500 वाट की पावर मिलती है और ये पिछले 2 साल से नंबर 1 की पोजीशन पे बना हुआ है because of its build quality and जिस प्राइस में ये अवेलेबल है और कंसिस्टेंटली मैं इसे अपने घर में खुद यूज कर रहा हूं and it is easy like you know very very easy, क्योंकि मैंने भी इससे बहुत चीज़ें बनाई हैं and I was really really happy in using this oven. इस Oven के अंदर आपको स्टेनलेस स्टील की बॉडी मिलती है which is solid and the proportion of this oven is absolutely perfect. मैंने आपको प्रोपोर्शन के बारे में ऑलरेडी बताया है कि पिज्जा का बेस बिल्कुल गोल होता है। Obviously we all eat pizzas, लेकिन ये पिज्जा आपके रेक्टेंगुलर Oven में या फिर सिर्फ ज्यादा गहरे Oven के अंदर नहीं आ पाएगा। आपको सही प्रोपोर्शन का you know एक प्रॉपर स्क्वायर टाइप की you know space वाला Oven चाहिए, जो ये है। आपको इसके अंदर प्रॉपर स्पेस मिलती है, 40 लीटर कैपेसिटी। आपको एक्चुअली में if you are a foodie then you must go for a 40 litre और an above you know quantity OTG। आपको इस Oven के अंदर 6 यानी 6 हीटिंग मोड्स देखने को मिलेंगे और ये एडजस्टेबल टेम्परेचर के साथ आने वाला Oven है, जिसमें आपको कन्वेक्शन टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी। ये मोटराइज्ड रोटिसरी के साथ आता है और इसके अंदर आपको heat resistant tempered glass window देखने को मिलती है। And yes, the chamber has illumination, यानी उसके अंदर एक लैंप लगाया गया है। आप इसे 60 मिनट तक के टाइमर तक लगा सकते हैं और ये 90 डिग्री से लेके 230 डिग्री के टेम्परेचर पे जा सकता है। मेरे पिछले 1.5 साल के यूसेज के अंदर आज तक एक बार भी इसका लैंप खराब नहीं हुआ एंड ऑलमोस्ट हम एक वीक में शायद 4 या 5 बार इसे घर में यूज़ करते हैं, ऑलमोस्ट एवरी डे एक आप तरीके से इसका यूसेज समझें। एंड उस यूसेज के अंदर I have never experienced a single fault in this oven. That has actually gave me a lot of confidence in recommending this product, क्योंकि ये प्रोडक्ट ना सिर्फ बहुत सस्ता है।
आपको अच्छी क्वालिटी दे रहा है, प्रॉपर साइज दे रहा है एंड मुझे फालतू फीचर्स की ज़रूरत नहीं है। जैसे अगर मैं फिलिप्स के मॉडल से इसे कंपेयर करूं तो इस मॉडल के अंदर आपको ऑटो मेन्यूज़ नहीं मिलते हैं या फिर एक डिस्प्ले नहीं मिलता है। एंड ट्रस्ट मी, आप जब एक Oven को यूज़ करना शुरू करेंगे तो आपको वो डिस्प्ले की इतनी ज़रूरत नहीं मिलेगी। आपको चाहिए होगी एक्स्ट्रा स्पेस जो ये Oven दे रहा है and 40 litre is the perfect size for me and my family. इस Oven के साथ भी आपको ये सारी एक्सेसरीज देखने को मिलती हैं and they are all of very very good quality. और अगारो से आपको वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी मिलेगी इस Oven को खरीदने पे। आपको ये Oven अप्रॉक्सीमेटली सेवन थाउजेंड रुपीज़ का कॉस्ट करेगा इस समय। इसके प्राइसेस चेंज हो सकते हैं, इसलिए मैंने इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए हैं और vmone kitchen appliance list में भी दिए हैं, आपको उन्हें चेक करना चाहिए। अब आपको बताता हूँ इसके प्रोज एंड कॉन्स। मैं इसे खुद यूज़ कर रहा हूँ तो क्या इसके कोई कॉन नहीं है? मेरे लिए ना हो, लेकिन मैं एक रिव्यूअर हूँ और मेरे रिव्यूअर होने के नाते आपको मुझे ये बताना फ़र्ज़ है कि इसके अंदर ऑटो मेन्यू नहीं है। आप एक बिगिनर हैं और आप समझ सकते हैं कि एक Oven से किस तरीके से किस टेम्परेचर पे और कितनी देर के लिए पिज़्ज़ा को बनाना है या फिर आपको पनीर टिक्का को ग्रिल करना है, then it is fine. But अगर आपको नहीं समझना है और आपको सिर्फ एक बटन दबाना है और ताकि आपका पनीर टिक्का बन के बाहर आए बस, then this may not be the best option. Auto menu वाला ऑप्शन इसमें नहीं है। Otherwise I think this is the best thing, क्योंकि जैसे पनीर टिक्का की ही बात कर रहे हैं तो कम से कम दो या तीन लोग खाएंगे, दो दो पीस खाएंगे, तो उसके अंदर आपको इतनी लेंथ चाहिए कि रोटिसरी में आप सारे पीसेस को लगा के उसे प्रॉपरली ग्रिल कर सकें। And this particular model has that. That is why I think this is an appropriate size. जैसे ही आप तीन या चार लोग हैं फैमिली में, this is the size that you should go for. मेरे हिसाब से this is a very very good oven with good build quality. इसमें एक्सेसरीज आपको बहुत अच्छी मिलती हैं, क्वालिटी भी उनकी अच्छी है और वो सारी यूजफुल हैं। आप कोई चीज़ मिस नहीं करते कि इसमें ये चीज़ रह गई, ये एक्सेसरी होती तो शायद मैं ये भी कर पाता, ऐसा कुछ नहीं है। Except for that auto menus, I don't think so there is any con in this Agaro model. और मेरे हिसाब से this becomes the number one OTG in India in 2023। इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, go and check it out. अब उन लोगों की बात करते हैं जो माइक्रोवेव या फिर Oven में से एक लेने के लिए कंफ्यूज हैं, या फिर जिनके पास ऑलरेडी एक माइक्रोवेव है और वो Oven ले या ना ले इसमें कंफ्यूज हैं। आपकी स्क्रीन पे आपको एक डिफरेंसेस का चार्ट इस समय दिखेगा। उस डिफरेंसेस के चार्ट में आप ये देखेंगे कि माइक्रोवेव से हीटिंग किस तरह से होती है और एक OTG यानी Oven से कैसे। हीट डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर जो अनइवन इफेक्ट आपको OTG में मिलेगा वो आपको माइक्रोवेव में कभी नहीं मिलेगा। आप माइक्रोवेव में पिज्जा बना के नहीं खा सकते हैं क्योंकि वो इतना इवन कुक होगा कि आप उसे एंजॉय नहीं कर पाएंगे।
इलेक्ट्रिसिटी भी OTG के अंदर कम कंज्यूम होगी और बाकी सारे पैरामीटर्स के अंदर अगर आप देखें तो OTG किसी जगह से कम नहीं है और इसकी कॉस्ट भी एक माइक्रोवेव Oven से जो कि इस कैपेसिटी का आता होगा उससे लगभग आधी से भी कम है। Now it is completely your call कि आपको क्या करना है। मैं जैसे अपने घर के अंदर एक माइक्रोवेव भी यूज़ करता हूं और एक OTG भी, लेकिन जो काम OTG से करा जा सकता है वो माइक्रोवेव से कभी भी करना पॉसिबल नहीं है, because this is the kind of cooking we all want. Microwave से आप अलग तरीके के पर्पसेस सॉल्व कर सकते हैं, but that's a topic for another video जो मैं आपको जल्दी ही ज़रूर दिखाऊंगा। कैसा लगा आपको ये वाला वीडियो बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में, और अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं अवन्स के बारे में, you can always ask that in the comment section, और मैं जल्दी से जल्दी उनका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। और आपके लिए जाने से पहले मैं दो वीडियोज़ के सजेशन देके जा रहा हूँ, इन वीडियोज़ को ज़रूर देखिएगा, ये भी थॉरली रिसर्च्ड और इन सभी वीडियोज़ के अंदर सारे प्रोडक्ट्स को मैंने खुद खरीदा है। आशा करता हूँ आप मुझे सपोर्ट करेंगे और इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए हमारे अफिलिएट लिंक को यूज़ करके अपनी परचेज को पूरा करेंगे। और मैं आपसे मिलता हूं अपने अगले वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very very much.